Hello friends, welcome to online study kingdom. ग्राम समाज एवं विकास में जो हमारा सीरीज चल रहा है, इसमें हम लोग जो है आज की इस वीडियो में चौथे चैप्टर को कवर करेंगे युक्ति से। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपकी सब्सक्रिप्शन ही हमारी ताकत है। साथ ही ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की अपडेट्स आप सभी को प्राप्त होती रहे। तो दोस्तों आइए स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा टाइम न लेते हुए। तो चौथा जो चैप्टर है इसका नाम है भूधारण पद्धतियाँ। ठीक है, तो ग्राम समाज एवं विकास से संबंधित ये टॉपिक है। तो आइए यहाँ पर हम लोग कवर करते हैं। भारत में भूमि सुधार कार्यक्रम प्रारंभ होने से पहले भूधारण की तीन पद्धतियाँ, दैट इज जमींदारी, महालवाड़ी और रैयतवाड़ी जो है प्रचलित थी। तो अब ये जब भारत स्वतंत्र हुआ उसके बाद ये जो प्रथाएं रहीं वह समाप्त हो गईं। तो जमींदारी प्रथा क्या होती है, आइए यहाँ पर देखते हैं। तो जमींदारी प्रथा का जो आरंभ किया था वह किसने किया था, तो यह लॉर्ड कॉर्नवालिस के शासनकाल में जो है जमींदारी प्रथा का जो है ये शुभारंभ किया गया था। ठीक है, जमींदारी प्रथा का जो आरंभ है वो लॉर्ड कॉर्नवालिस ने बंगाल में सन सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में किया था। तो जमींदारी जो प्रथा है इसके अंतर्गत जमींदार कृषकों को कृषि करने के लिए लगान पर ज़मीन देते थे। यानी जो एक्चुअली में आजकल क्या है, जिनके पास खेती है वही लोग अपना कृषि करते हैं, यानी जिनकी ज़मीन होती है वही अपनी जो है वो कृषि करते हैं। लेकिन ज़मींदारी प्रथा में आज जब भारत स्वतंत्र नहीं था तो उस समय क्या हुआ करता था कि जो कृषि करते थे तो कृषि के बदले जो है कृषि करने के कारण जो है इनको क्या हो देना पड़ता था, लगान देना पड़ता था जमींदारी प्रथा में। ठीक है, तो इसमें बड़े बड़े जो है वो जमींदार हुआ करते थे। जब आप हिस्ट्री पढ़ते हैं तो आप जानते हैं जमींदार जो अधिकार था जो होते थे वो आपके राजपूत ही होते थे। ठीक है, तो यहाँ पर जो है किसान जो है कृषि करते थे तो कृषि करने के बदले अपना जो है उस पर टैक्स या लगान आप कह सकते हैं देते थे। ठीक है, आपने लगान मूवी भी देखी होगी। जमींदारी बंदोबस्त कितने रूपों में दी थी, तो जमींदारी जो थी वो दो रूपों में थी, एक थी अस्थाई बंदोबस्त और दूसरा था अस्थाई बंदोबस्त। अस्थाई बंदोबस्त के अंतर्गत लगान हमेशा के लिए नियत कर दिया जाता था और अस्थाई में बंदोबस्त के अंतर्गत विभिन्न राज्यों में 20 से 40 वर्ष की अवधि तक के लिए लगान निश्चित किया जाता था। ठीक है, तो अस्थाई है और दूसरा है अस्थाई। तो अस्थाई में आप समझ रहे हैं कि नियत ही रहेगा, अस्थाई रहेगा वो, जबकि अस्थाई बंदोबस्त में क्या होता था कि विभिन्न राज्यों में जो 20 से 40 वर्ष की अवधि तक के लिए क्या है लगान टैक्स जो है वो निर्धारित जो है किया जाता था। ठीक है, अगली जो प्रथा रही वो महालवाड़ी व्यवस्था की रही। तो महालवाड़ी व्यवस्था को आगरा और अवध में लागू करने के बाद मध्य प्रदेश, पंजाब में भी लागू किया गया था। महालवाड़ी जो व्यवस्था वो किसके समय में लागू की गई थी? तो लॉर्ड विलियम बेंटिंक। जबकि जो जमींदारी प्रथा थी किसके थी? तो जमींदारी जो प्रथा रही दोस्तों वह थी लॉर्ड कॉर्नवालिस के कार्यकाल में। ठीक है, जो महालवाड़ी व्यवस्था किसके कार्यकाल में? Lord William Bentinck. महालवाड़ी व्यवस्था विलियम बेंटिंक के समय में कहाँ लागू की गई थी? तो आगरा और अवध में। महालवाड़ी व्यवस्था के अंतर्गत क्या है कि भूमि पर किसका अधिकार होता था? तो भूमि पर जो अधिकार होता था वह ग्राम समुदाय का संयुक्त स्वामित्व जो है होता था। सभी भूधारियों से लगान वसूल कर निर्धारित मालगुजारी को राजकोष में कौन जमा करता था? तो गांव का जो मुखिया होता था वह जो है जमा करता था। तीसरी जो प्रथा थी वो थी रैयतवाड़ी प्रथा। तो पहली रैयतवाड़ी जो बंदोबस्त वो कहाँ लागू हुआ था? तो उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में मद्रास में। रैयतवाड़ी प्रथा जो है वो कहाँ प्रचलित थी? तो बम्बई, बरार, मध्य भारत में प्रचलित थी। रैयतवाड़ी प्रथा के अंतर्गत भूमि का जो मालिक होता था वो कौन होता था? तो भूमि का जो मालिक होता था वह काश्तकार होता था। रैयतवाड़ी प्रथा के अंतर्गत राज्य को भू राजस्व अदा करने की जिम्मेदारी भूधारियों पर सीधे और व्यक्तिगत रूप से होती थी। अगला जो पॉइंट है दोस्तों वो है आपका टॉपिक है भू सुधार कार्यक्रम। तो भूमि सुधार से तात्पर्य ऐसे संस्थागत परिवर्तनों से है जिसमें भूमिगत संसाधनों का वितरण किसानों के पक्ष में होता था। भूमि सुधार कार्यक्रम का उद्देश्य उत्पादन के सामाजिक संबंधों को ऐसा स्वरूप प्रदान करना है जिसके परिणाम स्वरूप कृषि उत्पादकता अधिकतम की जा सके। भारत में भूमि सुधार कार्यक्रम के प्रमुख जो अंग हैं वह निम्नलिखित हैं। पहला पॉइंट है मध्यस्थों की समाप्ति। क्या है? मध्यस्थों की समाप्ति है। दूसरा है काश्तकारी सुधार और तीसरा है प्रति परिवार भूमि की अधिकतम सीमा निर्धारित करके बेसी भूमि तथा ग्राम समाज की बेसी भूमि को भूमिहीनों में वितरित करना। और चौथा पॉइंट है जोतों की जो है वो चकबंदी करना। ठीक है, तो इन पॉइंटों को मध्यस्थों की समाप्ति, इन सभी को जो है आइए यहाँ पर डिटेल में देखते हैं। मध्यस्थों की समाप्ति तो भूमि सुधार कार्यक्रमों के अंतर्गत कुछ इलाकों में जो है कुछ एक इलाकों को छोड़कर बिचौलियों काश्तकारी प्रथा को समाप्त कर दी गई। स्वतंत्रता के समय देश का सत्तावन प्रतिशत जो क्षेत्र है वह जमींदारी प्रथा के अधीन था।
पहली योजना के अंत में सरकार द्वारा यह दावा किया गया था कि कुछ छोटे-छोटे क्षेत्रों को छोड़कर बिचौलियों का पूरी तरह उन्मूलन किया जा चुका है। सरकार का एक और महत्वपूर्ण कार्य बेनामी भूमि का पता लगाकर उसे भूमिहीन किसानों में बांटा गया है। ठीक है, तो बेनामी यानी किसी के नाम की प्रॉपर्टी नहीं है, इधर उधर जो भी पड़ी रहती थी सरकार जो है उस पर अपना काम किए और पता लगाए कि जो जितनी बेनामी संपत्ति है क्या किया जाए, उनको जिनके किसानों के पास भूमि नहीं है उनमें क्या किया जाए, बांट दिया जाए। उन्मूलन से संबंधित कार्यों को पूरी तरह लागू करने में बहुत लंबा समय लगा। सन उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में तेईस पॉइंट आठ लाख एकड़ बेनामी भूमिहीन किसानों में बांटी गई थी। अगला पॉइंट है काश्तकारी सुधार। तो काश्तकारी व्यवस्था का अर्थ क्या होता है? तो काश्तकारी व्यवस्था का अर्थ है कृषि संबंधी कृषि संबंधों की उस प्रणाली से होता है जिसमें भूमि का जो मालिक है वह स्वयं खेती नहीं करता बल्कि जमीन काश्तकारों को पट्टे पर देता है। तो ये होता है आपका काश्तकारी व्यवस्था। ठीक है, तो ज़मीन का जो मालिक है क्या है, वो अपना स्वयं खेती नहीं करता है बल्कि उस ज़मीन को क्या करता है, काश्तकारों को पट्टे पर दे देता है। ठीक है, लीज पर। ठीक है, आगे चलते हैं। अगला पॉइंट है कि बड़े पैमाने पर पट्टेदारी व्यवस्था किन क्षेत्रों में थी? तो जमींदारी या रैयतवाड़ी क्षेत्रों में पट्टे की जो है व्यवस्था काफ़ी थी। सामान्यतः पट्टेदार किसानों के तीन वर्ग थे, अस्थायी काश्तकार, इच्छाहीन काश्तकार और जो है उपकाश्तकार। अस्थायी कार्यकारी के जो है पट्टे जो होते थे वह हक अस्थायी थे, जबकि ऐच्छिक काश्तकारों के और उपकाश्तकारों की जो स्थिति थी वह दयनीय थी। नेक्स्ट पॉइंट है कि नेशनल सर, सैंपल सर्वे ने उन्नीस सौ तिरपन चौवन ईस्वी में ऐच्छिक काश्तकारी व उपकाश्तकारी के अनुमान प्रस्तुत किए थे। इन अनुमानों के अनुसार संपूर्ण भारत में कितने प्रतिशत भूमि पट्टे पर दी गई थी? पच्चीस प्रतिशत। ठीक है, तो आप एक सरसरी निगाह से यहाँ देख लीजिए, बाकी ये सारे पॉइंट आपको समझने के लिए हैं क्या क्या पहले होती थी चीज़ें। ठीक है, ताकि आपकी लेखपाली में ये सब थोड़ा वहाँ पर आपके लिए ठीक रहे, समझ में आए चीज़ें कैसे क्या होती हैं। बाकी ये सब एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट नहीं है, जो होंगे हम आपको बताते चलेंगे। स्वतंत्रता से पूर्व कितना लगान लिया जाता था? तो चौंतीस से पचहत्तर प्रतिशत तक का लगान वसूला जाता था। प्रथम और द्वितीय योजना में लगान के लिए क्या सिफारिश की गई? तो लगान जो है वो सकल उपब्याज का वन फोर्थ अथवा वन फिफ्थ से अधिक नहीं होना चाहिए।
भूमि सुधार का एक अत्यंत महत्वपूर्ण लक्षण काश्तकारों के लिए स्वामित्व अधिकार की व्यवस्था करना होता है। अगला पॉइंट है प्रति परिवार भूमि की अधिकतम सीमा निर्धारित करके बेसी भूमि तथा ग्राम समाज की बेसी भूमि को भूमिहीनों में वितरित करना। पचास व साठ के दशकों में अधिकांश राज्यों में भूमि हदबंदी कानून बनाए गए, जिन्हें उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में केंद्र द्वारा जो है वो जारी दिशा निर्देशों के अनुरूप संशोधित किया गया। विभिन्न परिसीमन कानूनों के अंतर्गत सितंबर 2001 तक देश में कितनी भूमि जो है अतिरिक्त घोषित की गई, तो तिहत्तर दशमलव छाछठ लाख एकड़ भूमि। तिहत्तर दशमलव छाछठ लाख एकड़ भूमि में से चौंसठ दशमलव पंचानवे लाख एकड़ भूमि को अधिग्रहित किया गया, जिनमें से अनुसूचित जाति से संबंधित छत्तीस प्रतिशत लोग थे, वह पंद्रह प्रतिशत अनुसूचित जाति से संबंधित थे। अगला पॉइंट है कि विभिन्न राज्यों के कानूनों में एकरूपता लाने के लिए जुलाई उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में मुख्यमंत्रियों की एक बैठक बुलाई गई और इस बैठक में क्या-क्या निर्णय लिए गए थे वो आप देख सकते हैं। पहला निर्णय लिया गया था कि जोतों की जो उच्चतम सीमा है उसको असिंचित क्षेत्रों में चौवन एकड़ तक तथा सिंचित क्षेत्रों में अट्ठारह एकड़ तक सीमित कर दिया गया। व्यक्ति को छोड़कर परिवार को इकाई माना गया। ठीक है, तो ये व्यक्ति को छोड़कर परिवार, पूरे परिवार को जो है वो यूनिट माना गया और उच्चतम सीमा कानूनों से रियासतों सॉरी रियायतों व छूटों को जो है कम किया गया। बेनामी हस्तांतरण को रोकने की दृष्टिकोण से कानून को पहले की किसी अवधि से लागू माना जाए, जिससे यह उस समय के बाद कि सभी जो हस्तांतरण और गैर कानूनी जो है वो करार दिए जा सकेंगे। ठीक है, तो आप एक सरसरी निगाह से देख लीजिए, बाकी ये सब एग्जाम में पूछे जाने वाले नहीं हैं। अगला पॉइंट है आपका जोतों की चकबंदी करना। तो चकबंदी क्या है, ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट टर्म है। ठीक है, तो चकबंदी जो है वह व्यवस्था होती है जिसमें किसानों के गांव के विभिन्न भागों में बिखरे हुए खेतों को एक ही स्थान पर इकट्ठा कर दिया जाता है। तो चकबंदी काफ़ी इंपॉर्टेंट टर्म है। आपने देखा जैसे कि अब राजस्व लेखपाल होते हैं, लेखपाल की भी दो वैकेंसियाँ हैं। ठीक है, लेखपाल तो आने वाली जो अपकमिंग है आपकी राजस्व लेखपाल की होगी। दूसरा है आपका चकबंदी लेखपाल की भी आती है वैकेंसी। ठीक है, यहाँ पर चकबंदी की आप टर्म को आप समझिए तो चकबंदी में क्या होता है, अब जैसे कि गांव में क्या है कि आप देखेंगे कि लगभग जो है वो हर दस साल पे जो है चकबंदी होती है, ठीक है। तो चकबंदी में क्या होता है कि जैसे किसी का खेत जो है वो दूसरी जगह या किसी ने दूसरी किसी दूसरे का खेत खरीद लिया है, ठीक है, कृषि भूमि को, ठीक है। अब इसका एक खेत गांव यहाँ इसका इधर है, उसका खेत यहाँ पर पता लगा गांव है, ठीक है। अब गांव का एक व्यक्ति है, इसका खेत एक इधर है, एक पता चला यहाँ पर है, बहुत दूर है। तो चकबंदी होती है तो क्या होता है, उसमें मालियत वगैरह लगती है। जिस ज़मीन की मालियत ज़्यादा होती है वहाँ थोड़ा उसमें भी थोड़ा कम ज़्यादा होता है बीसा बीघा में, ठीक है। तो चकबंदी जो है बिखरे हुए जब से इनका खेत इधर है तो क्या किया जाएगा कि इनकी जो है मालियत यहाँ उठा करके यहाँ इकट्ठा कर दिया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ का इनका बढ़ा दिया जाएगा, इकट्ठे हो जाएंगे खेत। अब इनको दूसरी जगह शिफ्ट किया जाएगा, ठीक है, जहाँ जिनका पास में होता है उस हिसाब से शिफ्ट किया जाता है, ताकि जो है खेत उनका जो है आस ही पास इकट्ठे ही रहे। तो वही चीज़ यहाँ पर बताया गया है कि जिसमें किसानों के गांव के विभिन्न भागों में बिखरे हुए खेतों को एक ही स्थान पर इकट्ठा कर दिया जाता है, चकबंदी होती है वो, ठीक है। अगला जो पॉइंट है मोस्ट इम्पॉर्टेंट टर्म है दोस्तों। मोस्ट इम्पॉर्टेंट फैक्ट ये है कि सबसे पहली बार जो है चकबंदी अधिनियम कहाँ पास किया गया था, तो बड़ौदा में वर्ष 1920 ईस्वी में। पहली पंचवर्षीय योजना प्रारंभ होने से पहले किन राज्यों में चकबंदी कानून बनाए जा चुके थे, तो उत्तर प्रदेश, पंजाब, तत्कालीन बम्बई राज्य हुआ करता था और हैदराबाद, ठीक है। तो जो यहाँ पर पांच राज्य हैं, तत्कालीन राज्य हुआ करता था बम्बई राज्य और हैदराबाद, ठीक है। अब तो जो है बम्बई महाराष्ट्र राज्य में और हैदराबाद तेलंगाना में आते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पर समझिए दोस्तों कि आपको याद रखना है कि सबसे पहले चकबंदी अधिनियम कहाँ पास किया गया था, बड़ौदा में। और पहली पंचवर्षीय जो योजना प्रारंभ हुई थी तो किन राज्यों में चकबंदी कानून बनाए जा चुके थे, वो था उत्तर प्रदेश अपना, पंजाब, बम्बई और हैदराबाद। अगला पॉइंट है कि इस समय लगभग सभी राज्यों में चकबंदी कानून बनाए जा चुके हैं। शुरुआत में ऐच्छिक चकबंदी की व्यवस्था की गई थी, परंतु जब कुछ समय के भीतर उसकी असफलता स्पष्ट हो गई तो अनेक राज्यों में इसको क्या किया गया, पूर्णतः जो है वो कानूनी रूप से जो है इसको बनाया गया, जिससे सरकार को चकबंदी संबंधी योजना बनाकर उसे कार्यान्वित करने के लिए व्यापक अधिकार दिए गए। इस समय यह स्थिति है कि यदि किसी गांव के आधे भूस्वामी जिनके पास संपूर्ण गांव की दो बटे तीन भूमि कृषि भूमि है और वो सरकार के पास चकबंदी के लिए प्रतिवेदन भेजें तो सरकार चकबंदी अधिकारी जो है वो नियुक्त करती है। मोस्ट इम्पॉर्टेंट टर्म है, याद रखना इन सबको, ठीक है, कि यदि किसी गांव के आधे भूस्वामी जिनके पास संपूर्ण गांव की, जिनके पास संपूर्ण गांव की दो बटे तीन कृषि जो है वो भूमि है, ठीक है, और वह सरकार के पास चकबंदी के लिए प्रतिवेदन भेज दें, तो सरकार क्या है कि चकबंदी करवाने के लिए क्या है एक अधिकारी नियुक्त करती है। तो इम्पोर्टेंट टर्म है, याद रखना है। अगला फैक्ट है कि दूसरी योजना के समाप्त होने तक कितने हेक्टेयर भूमि पर चकबंदी हो सकी थी? तो एक करोड़ इक्कीस लाख हेक्टेयर भूमि। थोड़ा हिस्ट्री आप ही है, ठीक है, लेकिन ये पॉइंट आपका इंपॉर्टेंट है कि चकबंदी अधिकारी नियुक्त कब किया जाता है। तीसरी योजना अवधि में अतिरिक्त कितनी भूमि का चकबंदी का कार्य पूर्ण हो सका? तो एक करोड़ बीस लाख हेक्टेयर भूमि। ग्राम विकास मंत्रालय की वार्षिक रिपोर्ट दो हज़ार एक दो के अनुसार तीस सितंबर दो हज़ार एक तक कितनी भूमि की चकबंदी हो चुकी थी? तो ये चकबंदी सोलह सौ तैंतीस लाख एकड़ भूमि की। सोलह सौ तैंतीस लाख एकड़ भूमि की चकबंदी में से महाराष्ट्र द्वारा पाँच सौ सत्ताईस लाख एकड़ और उत्तर प्रदेश द्वारा चार सौ बयासी लाख एकड़ भूमि की चकबंदी की गई। पश्चिम बंगाल और असम में चकबंदी प्रक्रिया को कार्यान्वित नहीं किया गया है। पूरे देश के संदर्भ में अभी कृषि अधीन क्षेत्रफल का कितने प्रतिशत चकबंदी के अधीन लाया गया है? तो मात्र और मात्र उनचास प्रतिशत। चकबंदी हरित क्रांति के क्षेत्र में ही सफल रही, जैसे कि हरियाणा, पंजाब और पश्चिमी उत्तर प्रदेश, तथा इससे कई कमियां थीं, ठीक है, इसमें कई जो है कमियां थीं, जैसे यह कदम भ्रष्टाचार का भी शिकार है, ठीक है, उसमें भी चकबंदी होती थी तो लोग अपना जो है समझ रहे हैं, ठीक है। अगला पॉइंट है कि सहकारी खेतों का जो सामाजिक, आर्थिक और नैतिक आधार था तथा इसका उपयोग बड़े किसानों द्वारा हदबंदी कानून से अपनी भूमि को बचाने के लिए किया गया था। भूमि सुधारों को विशेषज्ञों द्वारा एक सफल कोशिश मानी जाती है। किसी विशेषज्ञों द्वारा मानव इतिहास की सबसे जटिल सामाजिक आर्थिक समस्या माना जाता है। भूमि सुधार के आंकड़ों के उत्साहजनक नहीं हैं। भूमि सुधार द्वारा देश के किसानों को काश्त अधिकार सुनिश्चित किया गया, लेकिन यह भारत की सफल परिचालित भूमि के मात्र चार प्रतिशत हिस्से पर ही लागू किया जा सका। वर्ष उन्नीस सौ बानबे से लेकर के कितना था तो बानबे तक जो है वो ग्यारह मिलियन काश्तकारों के लिए चौदह दशमलव चार मिलियन हेक्टेयर जो है परिचालित भूमि रही। इसी तरह इस दौरान देश की कुल परिचालित भूमि के मात्र दो परसेंट का ही स्वामित्व जो है वो पुनः वितरण किया जा सका।
इस प्रकार भूमि का भूमि जो सुधार का लाभ है वो देश की मात्र छः प्रतिशत भूमि तक ही पहुंच सका तथा इसका सकारात्मक सामाजिक आर्थिक प्रभाव भी नगण्य ही था। नेक्स्ट पॉइंट है आपका भूमि सुधारों की विफलता के क्या क्या कारण रहे। आप एक सरसरी निगाह से पढ़ते चलिए, जो इम्पोर्टेंट होगा एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से उसको ज़रूर बताया जाएगा। तो विभिन्न राज्यों में खुदकाश्त की परिभाषा दोषपूर्ण थी, जिसे जमींदारी प्रथा का केवल नाम बदला गया और वह पूर्ववत ही बनी रही। भारत में भूमि सामाजिक प्रतिष्ठा तथा पहचान का प्रतीक है। जिनके पास ज़्यादा, आप जानते हैं कि जिनके पास गांव में सौ बीघे ज़मीन है तो लोग कहते हैं बहुत बड़ा आदमी है, ठीक है। तो ये सामाजिक प्रतिष्ठा तथा पहचान का प्रतीक है, जबकि अन्य देशों में जहां भूमि सुधार सफल रहा है यह आय अर्जित करने के लिए एक आर्थिक संपत्ति मात्र है। सीमाबंदी कानूनों से बचने के लिए जमींदारों ने काफ़ी बड़ी भूमि अपने परिवार के सदस्यों के नाम हस्तांतरित कर दिया। राजनीति इच्छा शक्ति कमी के कारण भी भूमि सुधार एक असफल कार्यक्रम परिवर्तित नहीं हो सका। भारतीय प्रजातांत्रिक व्यवस्था में व्याप्त भ्रष्टाचार एवं नेतृत्व की कमी के कारण भी भूमि सुधार जो है वह विफल रहा। यह सर्वविदित है कि प्रशासनिक तंत्र की उदासीनता का एकमात्र कारण राजनीतिक इच्छा शक्ति का अभाव है। इसलिए जब तक राजनीतिक इच्छा शक्ति में दृढ़ता नहीं आ जाती तब तक प्रशासनिक तंत्र में व्याप्त भ्रष्टाचार, भाई भतीजावाद आदि को समाप्त नहीं किया जा सकता है। अगला जो पॉइंट है मोस्ट इम्पॉर्टेंट है कि भारत में कृषि जोतों का जो आकार है, तो आकार के आधार पर जोतों को पांच वर्गों में रखा जा सकता है, जिनका विवरण आप देख सकते हैं। भारत में कृषि जोतों एवं कृषि योग्य भूमि का विवरण दो हज़ार दस ग्यारह के आंकड़ों पर आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट है दोस्तों, वह आपका तथ्य जो है वो ये है, ठीक है, इतना ही आपको पढ़ना है। कृषि जोत की आकार यहाँ पर पूछे जाते हैं। तो सीमांत जोत में क्या आते हैं, तो एक हेक्टेयर से कम भूमि जो होती है वहाँ जो है कृषि जोतों का जो आकार है वह सीमांत जोत है। लघु जोत में एक से दो हेक्टेयर है। अर्ध मध्यम जोते जो है टू पॉइंट यानी दो से चार हेक्टेयर, जबकि मध्यम आकार की जो जोते हैं चार से दस हेक्टेयर, और बड़ी जोतों का जो आकार होता है वह दस हेक्टेयर से अधिक होता है। बाकी इन तथ्यों को आप देख लीजिएगा, ठीक है, उतने इंपॉर्टेंट नहीं है। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपका जो इम्पोर्टेंट तथ्य है वो यही है कि सीमांत जोत के लिए जो आकार है वो कितना है, तो सीमांत जोत का है एक से कम, ठीक है, यानी जीरो से लेकर के एक है।
तो एक हेक्टेयर से अगर कम है तो सीमांत जोत, जीरो में तो कुछ ही नहीं आएगा, ठीक है, तो जीरो पॉइंट जीरो से अधिक होना चाहिए, ठीक है। तो एक है, ठीक है, अगर एक हेक्टेयर से कम है तो सीमांत जोत का आकार होगा। लघु जोत का आकार एक से दो होगा, अर्ध मध्यम जोत का होगा तो दो से चार हो जाएगा, और वहीं पर मध्यम आकार की जोतें तो चार से दस, जबकि बड़ी जोत का जो आकार होता है वह दस हेक्टेयर से अधिक होता है। तो ये सभी जोतें यहाँ पर आ जाती हैं। तो याद रखना, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपसे इतना ही पूछा जा सकने वाला तथ्य है। अगला पॉइंट है आपका भूमि सुधार एवं हरित क्रांति। तो सरकार ने जैसे ही हरित क्रांति की शुरुआत की भूमि सुधार मुद्दा हाशिए पर आ गया। इसके निम्नलिखित कारण थे। पहला तो भूमि सुधार और हरित क्रांति एक दूसरे की क्या है, विपरीत है। जहां हरित क्रांति बड़ी जोत क्षेत्रों के अनुकूल थी, वहीं भूमि जो सुधार था वह उद्देश्य बड़ी जोत के क्षेत्रों को विभाजित कर भूमिहीनों के बीच बांटना था। उच्च वर्ग के भूपतियों द्वारा भूमि सुधार का विरोध किया गया, जबकि हरित क्रांति के लिए ऐसा नहीं था। भूमि सुधार का देश पर कोई सकारात्मक प्रभाव नहीं पड़ा, जबकि हरित क्रांति में खाद्यान्न उत्पादन में क्या है, काफ़ी जो है बढ़ोतरी देखने को मिली। अंतर्राष्ट्रीय दबाव तथा विश्व बैंक की सुझाव तथा अन्य देशों में हरित क्रांति की सफलता के कारण भी भूमि सुधार कार्यक्रम जो है वो दरकिनार किया गया। हरित क्रांति, ठीक है, दुग्ध क्रांति, ये सब आपने पीटी में हैंड रिटन नोट में भी मेरे आपने पढ़ा होगा अच्छे से, ठीक है। चलिए अगला पॉइंट है आपका भूमि सुधार का दूसरा चरण। तो भूमि सुधार के दूसरे चरण की जड़ें आर्थिक सुधारों में ढूंढी जा सकती है। भारत सरकार की भूमि सुधार मुद्दे पर विचार में हमें बदलाव नजर आता है, ठीक है। आर्थिक सर्वेक्षण बारह तेरह के हिसाब से बताया जा रहा है कि एक स्पष्ट तीन चरणों वाली नीति उभरती दिखाई देती है। भूमि का सावधानी से मानचित्रण और निर्णायक शीर्षक देना, भूमि अधिग्रहण की एक न्यायसंगत लेकिन तेज प्रक्रिया तैयार करना, जमीन के पट्टे की एक पारदर्शी और प्रभावी नीति लागू करना। तो ये बात आप पढ़ लीजिए, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ से तथ्य इंपॉर्टेंट नहीं है। अगला पॉइंट है आपका राष्ट्रीय भूमि रिकॉर्ड आधुनिकीकरण कार्यक्रम। तो राष्ट्रीय भूमि रिकॉर्ड आधुनिकीकरण कार्यक्रम की शुरुआत कब हुई है? तो इम्पोर्टेंट तथ्य है वर्ष 2008 में। राष्ट्रीय भूमि रिकॉर्ड आधुनिकीकरण कार्यक्रम का उद्देश्य क्या रहा? तो इस कार्यक्रम का उद्देश्य बारहवीं पंचवर्षीय योजना जो रही उसके अंतर्गत अंत तक जमीन के रिकॉर्डों को क्या है, नवीनीकरण और डिजिटलीकरण करना होता है, ठीक है। तो यह उद्देश्य रहा राष्ट्रीय भूमि रिकॉर्ड आधुनिकीकरण, जो कि कार्यक्रम, इस कार्यक्रम की शुरुआत कब हुई? तो वर्ष 2008 में। इंपॉर्टेंट तथ्य है, ये जरूर याद रखना, वर्ष 2008, ठीक है। अगला पॉइंट है आपका डिजिटल, डिजिटलीकरण से ज़मीन के सौदों की जो लागत है उसमें भारी कमी आ सकती है। पट्टेदारों और ज़मीन मालिकों का अनिवार्य पंजीकरण, पट्टेदारों और जमीन मालिकों को सुरक्षा प्रदान करेगा। इस तरह के पट्टा बाजार की सफलता के लिए मालिकों का यह विश्वास होना चाहिए कि लंबे समय तक पट्टेदारी से उनका मालिकाना हक क्या है, छीन लिया जो है नहीं जाएगा। ठीक है, अगला पॉइंट है आपका दोस्तों भूमि अधिग्रहण विधेयक। तो इम्पोर्टेंट तथ्य है, मोस्ट इंपॉर्टेंट तथ्य है भूमि अधिग्रहण विधेयक। तो भूमि अधिग्रहण विधेयक भारत सरकार ने कब पास किया है? तो इम्पोर्टेंट तथ्य है वर्ष 2013 ईस्वी में। भूमि अधिग्रहण पुनर्वास और पुनर्स्थापना कानून 2011 में संशोधन के अलावा इस विधेयक में पट्टे और अधिग्रहण से जुड़े भूमि सुधारों की आवश्यकता पर पारदर्शी, प्रभावी और तेज कानून बनाने का प्रस्ताव था। वर्ष 2015 में नई केंद्र सरकार ने एक नया भूमि विधेयक दर्ज भूमि अधिग्रहण पुनर्वास और पुनर्स्थापना में पारदर्शिता और न्याय संगत क्षतिपूर्ति का अधिकार कानून 2015 जो है वो प्रस्तावित किया, जिसका लक्ष्य रहा 2013 की भूमि कानूनों की कमियों को दूर करना था। तो याद रखना है भूमि अधिग्रहण विधेयक जो है वह कब पास किया गया है, वर्ष 2013 में, और इसमें अमेंडमेंट भी किया गया है कब, वर्ष 2015 में। ठीक है, अगला पॉइंट है दोस्तों आपका इंपॉर्टेंट तथ्य है दैट इज सहकारी खेती क्या होती है। तो सहकारी खेती से आशय है उस कृषि प्रणाली से है जिसके अंतर्गत कृषि क्षेत्र के भूमिधर किसान अपनी सहमति से अपनी ज़मीनें एक साथ मिलाकर संयुक्त रूप से कृषि कार्य करते हैं। वे अपनी ज़मींदारों के अलग अलग मालिक बने रहते हैं। ठीक है, अब इसमें क्या है कि बहुत सारे किसान होंगे, उनके बहुत सारे खेत होंगे, तो उन खेतों को क्या है एक मिल मिला लेते हैं, पूरा मान लेते हैं कि पूरा का पूरा जो खेत है वो एक ही है। ठीक है, और क्या है को संयुक्त रूप से जो है उस पर कृषि करते हैं। ठीक है, और अपनी ज़मीनों के अलग अलग जो है वो मालिक बने रहते हैं, लेकिन मिलजुल कर वो खेती करते हैं। ठीक है, तो सहकारी खेती में क्या है कि मिलजुल कर खेती करते हैं। ठीक है, ए का खेत है, बी का खेत है, सी का खेत है, डी का खेत है, ठीक है, ई का खेत है, तो ये अपने खेतों में क्या है अलग अलग काम न करके सभी लोग मिलजुल कर करते हैं खेती। ठीक है, बाकी सबके मालिक अपने बने रहते हैं, लेकिन पूर्णतः जो है मिलजुल कर खेती करते हैं। दैट इज कॉल्ड सहकारी खेती। सहकारी खेती के प्रकार हैं, कितने प्रकार होते हैं, तो मुख्यतः जो है वो चार प्रकार होते हैं सहकारी खेती के। ठीक है, पहला जो पॉइंट है वो है सहकारी काश्तकारी खेती। ठीक है, तो पहला प्रकार हो गया। दूसरा है सहकारी सामूहिक खेती और तीसरा सहकारी बेहतर खेती, सहकारी संयुक्त खेती। सहकारी काश्तकारी खेती किस प्रकार की होती है, तो इसके अंतर्गत क्या है, किसान जो है मिलकर एक सहकारी समिति का गठन करते हैं। सहकारी समिति ही कृषि के लिए खाद बीज की व्यवस्था करती है तथा उपज का विक्रय भी करती है। सहकारी सामूहिक खेती किस प्रकार होती है? तो इस प्रणाली के अंतर्गत अपने सदस्यों अंतर्गत जो है वो सदस्यों को अपनी भूमि का समर्पण करना पड़ता है। कृषि के प्रबंधक का कार्य जो होता है वो निर्वाचित परिषदें जो है वो करती हैं। सहकारी बेहतर खेती किस प्रकार होती है? तो इस प्रणाली के अंतर्गत जो किसान होते हैं वो खेती की उन्नत तकनीक का प्रयोग करने के लिए आपस में मिलकर जो है वो सहकारिता का निर्माण करते हैं और इस प्रणाली में प्रत्येक जो किसान है वह स्वतंत्र रहता है। इस प्रकार की सहकारी समितियों को सेवा सहकारी समितियां भी कहा जाता है। अगला है सहकारी संयुक्त खेती किस प्रकार की होती है? तो इसके अंतर्गत छोटे छोटे जो किसान हैं वो अपनी ज़मीनों को इकट्ठा करके संयुक्त रूप से खेती करते हैं, किंतु प्रत्येक जो किसान है अपनी भूमि पर स्वामित्व बना रहता है। इसी को आपने पढ़ा था सहकारी, ठीक है, सहकारी खेती का, इसी में आपने परिभाषा भी पढ़ा था। तो यही है सहकारी संयुक्त खेती। मार्च उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी तक सहकारी जो खेती है संबंधी जो कार्यक्रम है वो केंद्रीय सरकार द्वारा संचालित था। इसके बाद जो है यह जो सहकारी कृषि है किसके अंतर्गत आ गई? तो राज्य सरकारों को दे दिया गया, ठीक है, वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर के बाद। सहकारी खेती के लाभ क्या क्या होते हैं? तो सहकारी खेती से ग्रामीण समाज में समानता को बढ़ावा देने तथा शोषण को रोकने में सहायता मिलती है। सहकारी खेती से कुछ महत्वपूर्ण कार्य जैसे कि सिंचाई के लिए समुचित प्रबंध करना रहता है, ठीक है, तो उसमें सभी लोग मिलजुल कर कर लेते हैं। भूमि संरक्षण के लिए कार्यक्रम अपनाना, बहुफसली कृषि करना, माल संग्रह के लिए गोदाम बनाना तथा कृषि से संबंधित उद्योगों को चलाना आदि जो है वो आसानी से किए जा सकते हैं। सहकारी खेती के ही सभी लाभ होते हैं। तो दोस्तों इसी के साथ पूरा हमारा तीसरा चौथा जो चैप्टर रहा आपका, ठीक है, तो पूरा का पूरा जो है कंप्लीट कर लिया गया भूधारण पद्धतियाँ। तो अगला चैप्टर होगा पांचवा होगा। तो दोस्तों इसकी PDF जो है वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जो है वो डाल दी गई है, आप यहाँ से डाउनलोड करके PDF से भी रिवाइज कर सकेंगे। तो वीडियो अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा दोस्त, क्योंकि आपकी सब्सक्रिप्शन ही हमारी ताकत है। Thanks for watching.